सो now nifty 50 अब देखिए बाईस हज़ार पाँच सौ तीस पर क्लोजिंग हुई थी और यहाँ पर बेसब्री से इंतजार कल की डेट का, मंडे के दिन मार्केट ओपन होगा और यहाँ पर gift nifty क्या संकेत देगा भैया, इसके ऊपर नजर रहने वाली है। आप मान के चलिए 300 plus point higher side open होने की कोशिश करेगा मार्केट। ऑलमोस्ट 22,800 के अराउंड यहाँ पर मार्केट ओपन हो सकता है, क्योंकि आपके सामने कल की डेट में एग्जिट पोल आना स्टार्ट हुए। कल तो 350, लेकिन आज एक अनुमान लग रहा है कि 400 सीट जो है वो छू गई है बीजेपी एनडीए की लीड। तो इस बात को आप समझिए, 400 का मार्क जो है वो अचीव कर लिया है एग्जिट पोल में बीजेपी एनडीए ने। तो इस वजह से यहाँ पर जो है हायर साइड मार्केट ओपन हो सकता है। अब इसमें ट्विस्ट क्या है, क्या कल के दिन होने वाला है, कल हमें करना क्या है, क्योंकि 4 जुलाई जून को जो है वो असली यहाँ पर जो है वोटिंग काउंट होगी और उसके बाद ही यहाँ पर जो है मार्केट बिग रिएक्ट करेगा। लेकिन कल की डेट में क्या करना है, इन एग्जिट पोल से क्या करना है, तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पर सबसे बड़ा जो ब्रेकआउट लेवल रहेगा, जो आज की क्लोजिंग है, मतलब यानी कि जो फ्राइडे को क्लोजिंग हुई थी वो खराब क्लोजिंग हुई है अगर आप देखें, लेकिन हम हैं मूविंग एवरेज के पास। चलिए ठीक है, जो भी है वो बात की बात है, बट यहाँ पर अगर आप देखें तो इलेक्शन वो एग्जिट पोल का जो एक इम्पैक्ट है वो यहाँ पर पड़ना है और इस तरीके एग्जिट पोल है तो हाईएस्ट साइड ही ओपन होंगे। हम ओपन होंगे उस दायरे में जो कि पैटर्न खराब कर दिया था उस लेवल में, 22,800। इस जगह अगर आप देखें मोटा मोटा, पहली बात तो चाहे आपका 3 तारीख को हो या 4 तारीख को अगर मन हो ऑप्शन में ट्रेड करने का तो आप सिर्फ एक ही लॉट में काम करें, अदरवाइज आप ज़्यादा काम ना करें, क्योंकि जिस जिस लॉट की प्राइस ना मुश्किल से बता रहा हूँ, मुश्किल से 500 रुपये हज़ार रुपये होनी चाहिए थी, वो पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये मिल रहे हैं। तो प्रीमियम का जो है ना वो बहुत बड़ा यहाँ पर दिक्कत है और प्रीमियम लूज़ करने लगे अगर तो बहुत बड़ी दिक्कत की बात है। 300 प्लस पॉइंट यहाँ पर अगर ये ओपन हुआ तो मुझे ये लगता है कि एक बार इस जगह पर प्रॉफिट बुक कर लेने चाहिए जो यहाँ पर लेकर गए। सबसे बड़ी बात ये है, देखिए एग्जिट पोल यहाँ पर जो है उस हिसाब से फेवरेबल आ गए, बट अनिश्चितता अभी भी बनी हुई है, इससे आप अलग नहीं हट सकते। तो एक बार यहाँ पर जो है ना कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुक करने का सोचना चाहिए जिसको ये लगता है, राइट। यहाँ पर सबसे बढ़िया बात क्या हो रहेगी, 22,860, ये एक तरीके से यहाँ पर जो है लक्ष्मण रेखा लेकर चलिएगा कि अगर ये क्रॉस हो गया तब तो यहाँ पर जो है एक शॉर्ट कवरिंग आएगी, राइट। ये आप बात समझिएगा, तब तो एक बड़ी शॉर्ट कवरिंग यहाँ पर जो है बनती हुई दिखाई दे सकती है और वो आपको 23,100 23,200 तक ले जा सकती है। अब यहाँ पर जो है अगर ये लेवल नहीं टिक रहे हैं 22,860 22,800, तो फिर यहाँ पर जो है मंदी आ सकती है, यानी कि जो 300 पॉइंट की तेजी आपको देखने को मिल रही है वो एक बार तो प्रॉफिट बुकिंग हो जाए। और ध्यान रखिएगा ये सिनेरियो जिसने भी नहीं देखा है, मैं आपको बता दूं 2019 की बात है, 2004 की, ओ सॉरी 2014 की बात है, अगर आप देखेंगे तो कुछ इतनी ही वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलती है। मतलब 10-10 मिनट 20-20 मिनट होते हैं और आपको पता चला कि डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट इधर उधर हो गए, ठीक है ना। 4 जून को तो इससे भी खतरनाक सिनेरियो आपको देखने को मिल सकता है। हो सकता है मार्केट जो है वो 300 पॉइंट gap down के साथ खुले और आपको मिनटों के अंदर, मिनटों में, सिर्फ मिनटों में आपको जो है वो आपको 100 पॉइंट प्लस में देखने को मिले। आपका नौ बज के पंद्रह मिनट पर ओपन हुआ 300 पॉइंट नीचे, पता चला 9:35 तक 150 पॉइंट प्लस हो गया। इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलती है। तो ये, और मैं इसे, मैं, मैं खुद गुजरा हूँ ना इससे, मैंने अशोक लेलैंड की स्टॉक ले रखे थे, लोअर सर्किट पर ओपन हुआ और मैंने बेच दिया और वो एक ही मिनट में और यहाँ पर जो है पूरा रिकवर हो गया। तो ये सिनेरियो जिसने भी देख रखा है वो इसे अच्छी तरीके से जानता है कि वॉलेटिलिटी किस लेवल की होती है। 12 बजे से पहले 4 जून को काम ना करें, 4 जून को बड़ा देख के काम करा अगर कर पाए तो, अदरवाइज 12 बजे से पहले काम मत करिएगा। प्रीमियम जो है ना वो लूज करवाए जाएंगे जानबूझकर, ये ध्यान रखिएगा। तो 12 बजे से पहले प्रीमियम लूज होंगे अच्छी तरीके से, उसके बाद आप काम करिएगा, एक आपको सीट का जो है वो एक अंदाज़ा भी लग जाएगा। लेकिन मुझे सबसे एक, एक समझ में यही आता है कि 860 और 800 ये एक रेंज बना के चलो, इधर तो हम ओपन होंगे ही होंगे, ये तो कहीं ना कहीं है ही, क्योंकि exit poll इस तरीके से तो उसका इम्पैक्ट तो पड़ेगा ही। कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है पुट वाले जो है वो कहीं ना कहीं इधर ट्राई कर सकते हैं, लेकिन छोटा सा स्टॉप लॉस रख के करिएगा अगर आपकी इच्छा हो तो, ठीक है। क्योंकि मैं ज़्यादा इसमें कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि वॉलेटिलिटी बहुत है और पता नहीं आप किस तरीके से काम कर रहे होंगे। तो ये एक सबसे बड़ी बात है। और अभी फिर से कह दूं कि 860 अगर टूट गया, 22,860 अगर टूट गया है तो कहीं ना कहीं शॉर्ट कवरिंग बनेगी ही निफ्टी के अंदर, ये ध्यान रखिएगा। लेट्स सी देखते हैं क्या होता है। बस अभी हम बात करते हैं PSU के ऊपर। बहुत बड़ा क्वेश्चन है, PSU में क्या करें, यहीं पर मैं आपको समझा देता हूं कि PSU में करना क्या है। देखिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन अब बची नहीं है और ज़्यादा एक्साइटेड होने की, ये तो हमें समझ में आता है, ठीक है। अपने पास कोई कंफर्ट नहीं है PSU की वैल्यूएशन में। ज़्यादातर स्टॉक, चाहे आप हुडको में चले जाइए या आप किधर भी चले जाइए, बहुत ज़्यादा बची नहीं है जगह। आप इस बात को समझिए, बची नहीं है जगह, ठीक है। तो मुझे यही लगता है कि अगर कल ये PSU ऊपर ओपन हो जाए, वैसे PSU PSU चिल्लाते रहे, लेकिन अडानी में खरीदारी होकर चली गई और PSU वहीं के वहीं रह गए। क्या आपने ये गौर किया? तो ये बात सबसे बड़ी वाली बात है। देखिए किस तरीके से साइकिल जो है वो चेंज हुई, कहाँ PSU से हटकर अडानी में शिफ्ट हो गया, बहुत बड़ी क्वेश्चन मार्क वाली बात। तो वो चीज़ है, तो मार्केट है भाई ये। तो अगर ये हायर साइड ओपन होते हैं, छः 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 से आठ परसेंट ऊपर अगर PSUs ओपन हो गई, मेरे ख्याल से एक बार ना अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए, पूरा मत करिए। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अगर आपके पास 100 शेयर हैं तो उसमें से एटलीस्ट थर्टी शेयर जो है वो आपको बुक कर लेना चाहिए। बाकी के रिमेनिंग शेयर जो है ना, क्योंकि अनिश्चितता अभी भी है, तो अगर वो उस हिसाब से सीट आ गई एग्जिट पोल के बाद, अगर ये चार जून को ऐसी सीट आ गई तो मार्केट रैली करेगा तेईस हज़ार पाँच सौ तक, ठीक है। ऐसे में आपके पीएसयूज में भी सर्किट लगते हुए नजर आ सकते हैं, पॉसिबल आपको दस दस बीस बीस परसेंट की तेजी एक बार को देखने को मिल जाए, ठीक है। तो वो रिमेनिंग क्वांटिटी है ना आपके पास वो तेजी को अपने प्रॉफिट में कन्वर्ट करने के लिए। अगर ऐसा नहीं होता है कि एग्जिट पोल से थोड़ा सा इधर उधर सीट रह गई, फिर भी यहाँ पर जो है ना चांसेस बहुत बड़े हैं बीजेपी की जीतने के। मैं हमेशा से आपसे, हमेशा क्या, जब से ये अपना मई स्टार्ट हुआ तब से मैं आपसे कह रहा हूँ ये रणनीति तो हम लोग बना ही रहे हैं। सीटें भले ही कम हो लेकिन चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि बीजेपी जीते, राइट। तो उसकी वजह से आप देखिए कि अगर मार्केट उसकी वजह से थोड़ा सा पेन में आएगा तो एटलीस्ट जो तीस की क्वांटिटी तुमने बुक कर रखी है, कुछ तो पैसा जेब में है, वो जब पीएसयू नीचे मिलेगा ना तो बजट से पहले आपको जो है निचले भाव पर पीएसयू मिल रहे होंगे और वो पैसा उधर डाल देना। तो ये इससे बढ़िया और क्या आप लेकर आएंगे। तो ये स्ट्रेटजी कुछ है वो आप अपना सकते हैं। और अगर हायर साइड जाएगा तो रिमेनिंग क्वांटिटी आपको प्रॉफिट देगी, बस सिंपल सी बात है। इस तरीके से कुछ अगर आप बना के चलेंगे तो आपको ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट मिल सकता है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है ना मतलब वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा हायर साइड है पीएसयू की, बहुत बड़ा पैसा इसमें डालने की कोशिश ना करें, तुक्का ना खेलें, क्योंकि वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर आप ज़रा सा इधर उधर हो गए ना दस बारह बारह रुपये तो आप हिल जाएंगे, समझ रहे हैं, और आपका डिसीजन मेकिंग जो है वो ख़राब हो सकता है। तो तुक्के वाली बात ना करें, ज़्यादा बेहतर है, बहुत ही हिसाब से काम करें। और अगर कोई बहुत बड़ा यहाँ पर जो है बीजेपी के आने के बाद भी यहाँ पर बहुत बड़ा यहाँ पर निफ्टी के अंदर करेक्शन देखने को मिलता है तो वो एक बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी अगले पाँच साल के लिए। तो इस बात को भी ध्यान रखें। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। ये P S U, E S U इन सब में यहाँ पर जो है ना अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है। बजट के टाइम भी यही हुआ था, इवेंट गया, बजट के टाइम प्रॉफिट बुकिंग हो गई। अभी भी जो है इलेक्शन यहाँ पर कंप्लीट हो जाए चार जून को, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आई तो वो अच्छे से प्रॉफिट बुकिंग आएगी और वो अच्छे से आपको अपॉर्चुनिटी देगी फिर से बजट के लिए रैली यहाँ पर जो है तैयार, क्योंकि बजट बहुत बड़ा आएगा इस बार, तो इस बात ध्यान रखिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आपके कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।